शिक्षा मंत्री के पीआरओ करेंगे प्रतियोगी छात्रों की समस्या का समाधान। शिक्षा मंत्री के पीआरओ से प्रतियोगी छात्रों की हो गई है बात। आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के द्वारा टीजीटी और पीजीटी भर्ती परीक्षा का आयोजन अभी तक नहीं किया गया है, जबकि आवेदन लिए काफ़ी समय हो चुका है। आखिरकार नए आयोग के माध्यम से टीजीटी पीजीटी भर्ती परीक्षा का आयोजन कराने की बात क्यों चल रही है? कई भर्तियाँ नए आयोग के फेर में फंसती हुई नजर आ रही हैं, जिसमें टीजीटी पीजीटी भर्ती है, नई एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती है और आने वाली समस्त भर्तियाँ हैं, जैसे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती इत्यादि। वास्तव में नए आयोग का गठन अभी नहीं हो पाएगा, नए आयोग के गठन में काफ़ी समय लगेगा। इसके पहले भी आपको मालूम होगा कि नए आयोग के गठन की प्रक्रिया चल रही थी, लेकिन एकाएक रोक दिया गया। कुछ लोग तो यहाँ तक आरोप लगा रहे हैं कि वास्तव में भर्ती फंसाने का षड्यंत्र है। 2024 चुनाव के मद्देनज़र इस भर्ती को चुनाव से ठीक छः से आठ महीने पहले स्टार्ट किया जाएगा, जिससे सभी प्रतियोगी छात्रों की याददाश्त ताज़ा रहे और चुनाव में सरकार को इसका लाभ मिल सके। क्या इससे सरकार को लाभ मिलेगा या जो आरोप लगाया जाएगा वह सही है? क्या शिक्षा मंत्री के पीआरओ प्रतियोगी छात्रों की समस्या का समाधान, अभ्यर्थियों की समस्या का समाधान कर पाएंगे? क्या मीटिंग कराने के बाद नए आयोग की बजाय पुराने बोर्ड के माध्यम से टीजीटी पीजीटी परीक्षा का आयोजन हो पाएगा? पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी जानकारी दूंगा सौ फीसदी ऑथेंटिक दूंगा। केवीएस परीक्षा की तैयारी शुरू हो गई है और इस चैनल के माध्यम से आज नहीं बहुत पहले ही आपको बताया गया था कि केवीएस की परीक्षा के संबंध में नोटिस आपको जनवरी माह में देखने को मिलेगा। जैसे ही आवेदन प्रक्रिया पूरी होगी, करेक्शन की डेट पूरी होगी, उसके बाद जो है परीक्षा केंद्र पर काम शुरू कर दिया जाएगा और जो बताया गया वही हुआ। परीक्षा तिथि की घोषणा कब तक होगी इस विषय में पूरी जानकारी दूंगा। परीक्षा कब स्टार्ट हो सकती है इस विषय में पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो को पूरा वॉच करिएगा सही सटीक जानकारी के लिए। बीएड 2023 की प्रवेश की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। मैं आपको बताना चाहता हूँ तैयारी चल रही है, अभी तो एंट्रेंस एग्जाम होना है। एंट्रेंस एग्जाम कब होगा, किस महीने कराने की तैयारी चल रही है और आवेदन प्रक्रिया कब से लिया जा सकता है, क्या वर्क हो रहा है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर आप लोग बार बार पूछते हैं, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब तक आएगी, क्या प्रक्रिया चल रही है, क्या यूपी टेट अप्रैल में होने वाला है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपको सही सटीक जानकारी मिल सके और आपका दिमाग जो भ्रम जाल में फंसा हुआ है उस भ्रम जाल से निकल सके। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा केवीएस की भर्ती को लेकर। जैसा कि आपको मालूम होगा और आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है दिनांक बारह एक दो हज़ार तेईस, यानी कि लेटेस्ट खबर आपको दे रहा हूं। यहां पर केंद्रीय विद्यालय संगठन लिखा हुआ है और यहां पर आप साफ साफ देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है।
Number of candidates दो, नंबर ऑफ शिफ्ट दो दो और number of candidates in morning season, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ सौ, एक सौ सत्तानवे, number of candidates of in evening season एक सौ चौबीस, दो सौ। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परीक्षा का आयोजन बहुत जल्द ही किया जाएगा। बहुत जल्द का मतलब यह नहीं है कि 10 से 15 दिन में परीक्षा का आयोजन हो जाएगा, लेकिन बहुत जल्द परीक्षा का आयोजन होगा। ऑथेंटिक जानकारी मैं आपको दोस्तों दे रहा हूं, क्योंकि परीक्षा केंद्र पर काम शुरू कर दिया गया है। अब मैं आपको बता दूं, 15 फरवरी के बाद, कब? 15 फरवरी के बाद और मार्च तक आपकी परीक्षा कराने की तैयारी चल रही है। ज़्यादा संभावना मार्च टू अप्रैल है, लेकिन सेंटर मिलने के बावजूद अगर परीक्षा का आयोजन ना हो जाए तो यह भी एक बड़ी कमी मानी जाएगी कि बस परीक्षा को लेकर। इसलिए अगर सेंटर का बंदोबस्त हो गया तो परीक्षा फरवरी माह से स्टार्ट हो सकती है लास्ट से, यानी कि 15 फरवरी के बाद, नहीं तो अप्रैल टू आ, आ, मार्च टू अप्रैल मानकर चलिए। तो सेंटर पर काम चल रहा है, कोई अपडेट आगे मिलता है तो मैं आपको अवश्य दूंगा। आप सोच रहे होंगे कि परीक्षा तिथि की घोषणा कब होगी। जनवरी के थर्ड वीक या फोर्थ वीक तक आपको परीक्षा के संबंध में जानकारी मिल जाएगी। और इस चैनल के माध्यम से आज नहीं, बहुत पहले ही आपको बताया गया है, और जो बताया गया जैसे बताया गया वैसे वैसे हो रहा है और नोटिस आपके समक्ष है। अब मैं बात करूंगा एक और महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में दोस्तों। शिक्षा मंत्री निकालेंगे tgt पीजीटी का हल, इसलिए मैं लिखा हूं कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की गेट पर धरना प्रदर्शन चला। एक तरफ ओझा जी हैं, एक तरफ खान जी हैं। ओझा जी की बात हुई है, जैसा कि आपको ऑडियो के बारे में जानकारी होगी, ऑडियो वायरल हो रहा है, कई चैनलों के माध्यम से दिखाया जा रहा है। कहा जा रहा है कि मीटिंग करवा देंगे, मीटिंग से क्या समस्या का समाधान हो जाएगा? मैं 101% कहूँगा, 101% करूँगा, न पद इंक्रीज होंगे, फिर मैं बोल दे रहा हूँ क्योंकि डंके की चोट पर हर बात कहता हूँ, न पद इंक्रीज होंगे, न परीक्षा समय से हो पाएगी, मीटिंग मीटिंग रह जाएगी और नए आयोग के माध्यम से परीक्षा कराने की बात कही जाएगी या आश्वासन दिया जाएगा कि नए आयोग का गठन जल्द से जल्द सरकार के द्वारा कर दिया जाएगा। हम सरकार से बात करेंगे कि आपकी समस्या का समाधान हो जाए। अगर मुख्यमंत्री जी चाहें तो उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माध्यम से tgt पीजीटी परीक्षा का आयोजन हो सकता है, लेकिन मंत्री जी के करने से कुछ होने वाला नहीं है। ईमानदारी से बता रहा हूं, अगर आपको विश्वास नहीं भेंट कर लो, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, ज़्यादा कुछ मैं आपको नहीं बताऊंगा। तो अभी कुछ भी होने वाला नहीं है।
अब बात करेंगे बीएड 2023 के प्रवेश को लेकर। बीएड 2023 के प्रवेश की प्रक्रिया बुंदेलखंड विश्वविद्यालय के द्वारा शुरू कर दी गई। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय। और मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं, फरवरी के फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन, यानी एक फरवरी से लेकर पाँच फरवरी के बीच में, एक फरवरी को ज़्यादा संभावना कि नोटिफिकेशन आएगा। दस से लेकर पंद्रह के बीच में आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगा। दस तारीख को ज़्यादा संभावना है, अगर एक दो दिन डिले हो जाए तो घबराइएगा मत। अप्रैल के आ, फोर्थ वीक में, थर्ड या फोर्थ वीक में परीक्षा का आयोजन होगा और मई से लेकर जून के प्रथम पखवाड़े यानी कि पंद्रह जून के पहले आपका परिणाम जारी हो जाएगा, यानी कि पंद्रह मई के बाद और पंद्रह जून के पहले परिणाम जारी होगा बीएड का। तो एंट्रेंस एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, प्रवेश परीक्षा में भाग लेना चाहते हैं, तो आप अपनी तैयारी पर थोड़ा जोर दीजिए, क्योंकि आपके पास एक और बड़ा अवसर आने वाला है और सीटों की संख्या भी काफ़ी अधिक रहेगी। रैंक अच्छा आएगा, सरकारी कॉलेज मिलेगा, सरकारी कॉलेज मिलेगा तो आपका फीस कम लगेगा, अगर प्राइवेट कॉलेज मिलेगा तो आपका फीस ज़्यादा लगेगा। इसलिए आप अपनी तैयारी पर ज़्यादा फोकस करें। अब हम बात करेंगे नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आएगा या नहीं, क्योंकि जब अप्रैल की चर्चा होने लगी तो कई चैनलों के माध्यम से बताया जाने लगा कि जून में वैकेंसी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की आ जाएगी, लेकिन हकीकत क्या है इस विषय में आपको जानकारी होना आवश्यक है। पहली बात, जब तक यूपी टेट का आयोजन नहीं होगा तब तक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आपको देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने साफ साफ कहा है, अब जितनी भी शिक्षक भर्तियां होंगी नए आयोग के माध्यम से होंगी और नए आयोग के माध्यम से ही यूपी टेट परीक्षा का आयोजन होगा। तो जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई उस जानकारी के आधार पर मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं, क्योंकि कई अभ्यर्थियों के द्वारा मुझसे जानकारी मांगी गई है। अभ्यर्थियों का कहना है, सर क्या यूपी टेट जो है अप्रैल माह में होगा? मैं आपको बताना चाहता हूँ, अप्रैल माह में यूपी टेट परीक्षा का आयोजन नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। आज मैं आपको बता दे रहा हूँ क्यों नहीं होगा, क्योंकि नए आयोग के गठन में भी समय लगेगा। हाँ, मुख्यमंत्री जी अगर पुराने माध्यम से परीक्षा का आयोजन कराना चाहें तो जून तक हो सकता है, जून तक परीक्षा का आयोजन हो सकता है। लेकिन अगर आप कहें कि अप्रैल माह में परीक्षा का आयोजन यूपी टेट के हो जाएगा तो यह संभव नहीं है। अब यह संभव नहीं है। अब साथ साथ मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ, यूपी टेट के बाद नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती अवश्य आई, चाहे 2024 चुनाव के मद्देनजर निकाला जाए या 2024 चुनाव के कारण आवेदन लेकर छोड़ दिया जाए, लेकिन एक बड़ी भर्ती आपको देखने को मिलेगी। बस एक बार मैं आपसे और कहूँगा, थोड़ा आप लोग प्रयास कर लीजिए, अगर प्रयास करेंगे तो आपको सफलता मिलेगी और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।